हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। और सबसे पहले मैं एक बात कहना चाहता हूं कि जो आप लोगों ने पहले वीडियो में जो स्नेह, जो प्यार बरसाया है, उसके लिए दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोगों ने एक गुरुजी सीरीज चालू की थी, जिसमें हम लोगों ने शिक्षक और सहायक शिक्षक की जो आपका CDP यानी बाल विकास और जो पैडागॉजी का जो सेक्शन है उसको हम लोग कंप्लीट कर रहे थे। और क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसलिए हम इसको क्रम से परीक्षा से पहले ही कंप्लीट कर लेंगे और साथ साथ हम लोग इस पर जो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रैक्टिस कर लेंगे, क्वेश्चन सेशन भी हमारा लास्ट में चलेगा। देखिए, हम लोगों ने सबसे पहले स्टार्ट किया था अधिगम यानी सीखना क्या होता है, और सीखने के दो सिद्धांत थे, एक व्यवहारवादियों का सिद्धांत और एक था आपका आपका संज्ञानवादियों का सिद्धांत, जिसको गेस्टाल्टवादी सिद्धांत भी कहते हैं। तो हम लोग व्यवहारवादी सिद्धांत में थॉर्नडाइक के जो सिद्धांत है उसको हमने पढ़ लिया था। उसके बाद अगला जो व्यवहारवादी सिद्धांत है वो आता है बी एफ स्किनर का। बी एफ स्किनर के जो थे, इनका पूरा नाम है आपका ब्लू हर्स्ट फ्रेडरिक स्किनर, ठीक है। तो ये कहाँ के थे? तो ये जो हमारे याद रखिएगा यू ये यूएसए के थे, ये यूएसए के आपका शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे और हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने सिद्धांत या व्यवहारवादियों में, और इनका जो सिद्धांत है ये क्रिया प्रसून अनुबंधन का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। अन्य नाम भी है बट मुख्य नाम क्या है इसका, क्रिया प्रसून अनुबंधन। तो आज समझेंगे क्या होता है क्रिया प्रसून अनुबंधन, ठीक है। अभी ऐसे समझ लीजिए, क्रिया करके अनुबंधन यानी जुड़ाव पैदा करने का सिद्धांत था इनका, उन्होंने अनुबंधन पर ज़्यादा जोर दिया, ठीक। ये जो है आपका याद रखिएगा, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन जो होता है ये सर्वोत्तम राजमार्ग है, ठीक है। यानी मोटिवेशन जो है इसके से बच्चा जल्दी सीखता है और सीखता है। तो ये अभिप्रेरणा सर्वोत्तम राजमार्ग है, किसने कहा है, याद रखिएगा स्किनर ने कहा। इन्होंने आर थ्योरी दी है। आर थ्योरी मैंने आपको कल बताया था कि एक एस होता है एक आर होता है। एस मतलब स्टिमुलेशन, are मतलब रिस्पॉन्स, यानी अनुक्रिया जो करता है, अनुक्रिया करता, अनुक्रिया करता, उन्होंने उस पर बल दिया कि अनुक्रिय अनुक्रिया करता ही इंपॉर्टेंट है हमारे पूरे अधिगम में। उसमें जब मैंने थॉर्नडाइक बताया था तो याद रखिएगा एस आर थ्योरी मैंने बताई थी। ये इस, इनकी थ्योरी का क्या नाम है, आर थ्योरी है, आर थ्योरी, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, आर फॉर आपका <clears throat> रिस्पॉन्स, ठीक है। उसके बाद देखिए इनके इनके सिद्धांत का अन्य नाम है, जब मैं सिद्धांत बताऊंगा तो ये समझ जाइएगा कि ये कैसे कैसे होगा, ठीक है। एक बार देखिएगा, कार्यात्मक प्रतिबद्धता का सिद्धांत, इसके अलावा साधन अनुबंधन का सिद्धांत, अनुबंधन आएगा ही आएगा, ठीक है। तो उसके अलावा और और, और अन्य क्या नाम है, क्रिया प्रसून अनुबंधन का सिद्धांत, जैसे मैंने पहले बताया, अभिक्रि अभिक्रमित अनुवेशन का सिद्धांत, ठीक। इनका जो सिद्धांत है पहले चूहे पे हुआ है, किस पे हुआ है, तो पहले चूहे पे हुआ है और उसके बाद फिर कबूतर पे हुआ है। याद रखिएगा, पहला जो इनका जो प्रयोग है वो चूहा पे हुआ और फिर उन्होंने क्या किया, कबूतर पे किया, ठीक। तो चूहा क्या हो जाएगा, तो चूहा क्या हो जाएगा आपका, आर हो जाएगा।
ठीक, आर हो जाएगा। और उन्होंने क्या किया, देखिए भोजन दिया। अब भोजन को, भोजन को उन्होंने पुनर्बलन दिया, पुनर् पुनर्बलन कहा, रिफोर्समेंट कहा। तो पहले रिफोर्समेंट समझ लेते हैं, उसके बाद पूरा हम लोग सिद्धांत को समझ लेंगे कि ये सिद्धांत है क्या, क्या था। तो देखिए पुनर्बलन क्या होता है, रिफोर्समेंट क्या होता है, ये दो प्रकार के होते हैं। ऐसा समझ लीजिए किसी को उपहार दिया जाता है, किसी को मोटिवेट करने के लिए कुछ दिया जाता है, वही पुनर्बलन है, ठीक है। तो पुनर्बलन दो प्रकार के होते हैं, एक सकारात्मक होता है, एक नकारात्मक होता है। जैसे घरों में भी आप लोगों ने देखा होगा, जब छोटे थे अक्सर तो जो पिताजी है या मम्मी है बोलते बेटा दसवीं में इतना ले आओ, ट्वेल्थ में इतना ले आओ, पहले की बात कर रहे हैं, तो हम घड़ी दिला देंगे, साइकिल दिला देंगे। तो वो सकारात्मक पुनर्बलन, पुनर्बलन है। वो पुनर्बलन मतलब आपको क्या किया, मोटिवेट करने के लिए कुछ दिया जा रहा है, ठीक है। हो सकता है तारीफ की जाए, तारीफ भी हो सकती है। सकारात्मक में क्या हो जाएगा आपका, देखिए सकारात्मक में क्या हो जाएगा, प्रशंसा की जाए या कुछ उपहार दिया जाए, जैसे साइकिल, साइकिल दिलाबो तो फर्स्ट डिवीजन आबो, ऐसे वाला। या तो फिर हो सकता है कि चॉकलेट हो जाए, आजकल तो मोबाइल मांगता है सीधा, वन प्लस ये प्लस वो प्लस, ठीक है। तो ये सकारात्मक पुनर्बलन क्या होता है, सम्मान हो सकता है, ठीक। उसके अलावा क्या पुरस्कार हो सकता है या फिर उपहार हो सकता है, चॉकलेट हो सकती है। ये सकारात्मक पुनर्बलन बच्चों को देना चाहिए और मतलब अति नहीं करना चाहिए, मतलब हर बात पे अच्छा है अच्छा ऐसे नहीं, मतलब जब बच्चा अच्छा कर रहा हो तो उसको, उसको मोटिवेट करना चाहिए, उसको पुश करना चाहिए। ये होता है सकारात्मक पुनर्बलन। यही उन्होंने सिखाया। उन्होंने बताया कि स्किनर जी ने आ, क्या बोलता है कि ये आपका पुनर्बलन देने से क्या होता है, काम अधिगम होता है, जल्दी होता है और अधिगम हो सकता है। उसके बाद नकारात्मक भी होता है। अब मान लीजिए बच्चा कर रहा है, आप उसको डांट दे रहे हैं, मार दे रहे हैं, पीट दे रहे हैं, जैसे पहले गुरुजी लोग नहीं बनता है तो मार दिए, क्योंकि जानना चाहिए कि क्या एरर जो होता है, जो त्रुटियां होती है, वो स्वाभाविक प्रक्रिया है, इसलिए उनको मारना नहीं चाहिए, प्यार से समझाना चाहिए। तो क्या हुआ, वो नकारात्मक पुनर्बलन है। अब बच्चा जो है कई बार देखिएगा फिर क्या हो जाता है, अब मार ही लो आप, ठीक है, कर ही लो, हम नहीं पढ़ेंगे, वैसा वाला सीन हो जाता है। तो याद रखिएगा नकारात्मक में क्या होगा, दंड, भय, डांटना, ये नकारात्मक पुनर्बलन होता है। तो उन्होंने बताया कि ये, ये जो पुनर्बलन है ये अधिगम पे को प्रभावित करता है और इस पे क्या होता है आपका जो आर है, आर, आर यानी रिस्पॉन्स, उस वो इफेक्ट करता है किस पे, पुनर्बलन पे। तो पुनर्बलन रिफोर्समेंट याद रखिएगा आर से, ठीक है। तो आप आर से आर से रिलेट कर लेंगे, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, आर थ्योरी के नाम से भी जानते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए तो मगर पुनर्बलन का प्रयोग इन्होंने किया है और पुनर्बलन का जो सिद्धांत है, ये क्वेश्चन आ चुका है, पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया है, क्लार्क एल हल ने दिया है। क्लार्क एल हल का सिद्धांत है पुनर्बलन का सिद्धांत, ठीक है। रिफोर्समेंट थ्योरी किसने दी है, क्लार्क एल हल ने दी है, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। प्रयोग देखो चूहे पे किया, अब देखो प्रयोग समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखो हुआ क्या, थोड़ा पीछे कर देते हैं। देखिए हुआ क्या, ये चूहा है, चूहे के एक बॉक्स पे बंद कर दिए। अब क्या हुआ, एक में इसको लगा दिए क्या, दो लीवर लगा दिए, ठीक है, दो लीवर लगा दिए।
एक लीवर को जैसे वो पुश करता था तो उधर से आपका आता था, उसको चोट लगती थी, इधर से आपको आ, एक आपका समझ लीजिए एक, एक एंगल था, उससे चोट लगती थी। और दूसरा अगर लीवर दबाता था तो खाना आता था, खाना मिल जाता था, उसको खाना मिल जाता था, पेट भर जाता था। तो दो चीज़ें हुआ करती थी, दो लीवर थे, एक लीवर को दबाने में उसको चोट लगती थी और एक लीवर को दबाने में उसको भोजन मिल जाता था। तो एक उसके लिए हो गया नकारात्मक पुनर्बलन, एक होगा सकारात्मक पुनर्बलन। तो क्या हुआ, एक बार या दो बार, उसके बाद वो दूसरा जो लीवर है जिसे वो चोट लगती थी वो दबाता ही नहीं था, तो चोट ही नहीं लगी। तो कहने का मतलब है नकारात्मक पुनर्बलन देने पर क्या होता है, अधिगम नहीं होता है, ठीक। और उसके बाद सकारात्मक पुनर्बलन देने पर यह अधिगम होता है। यही उनका मेन सिद्धांत था, ठीक है, कि एक में क्या लग रही है, चोट लग रही है, एक में क्या मिल रहा है, भोजन मिल रहा है। तो नकारात्मक और सकारात्मक, यही था इनका मोटा मोटी सिद्धांत, ठीक। देखिए क्या हुआ, एक में भोजन मिलता था और एक में क्या लगती थी, चोट लगती थी, ओके। उसके बाद देखिए इससे हम लोग क्या सीख सकते हैं, इसमें कक्षा की उपयोगिता क्या है इसका, इस, इस पर ध्यान दीजिए कि मतलब बच्चे कैसे सीखेंगे। तो बच्चे देखिए, बच्चों में शब्द भंडार में अगर वृद्धि करवाना है तो आप क्या कर सकते हैं, इसका प्रयोग करवा सकते हैं, ठीक है। साथ साथ क्या करवा सकते हैं, इस सिद्धांत में बच्चे छोटे छोटे भागों में बांटकर चीज़ों को सीख सकते हैं, ठीक है। और सकारात्मक पुनर्बलन देने से, पुनर्बलन देने से बच्चा क्या होता है, सीखता है, ठीक है। जैसे देखो मैं आपको बता रहा हूँ, पुनर्बलन का मतलब हुआ, जैसे क्वेश्चन आता है कि बच्चा किस तरह से सीखता है, डांट कर, मार कर, प्यार से, दंड देकर, या किस तरह से सीखेगा। तो याद रखिएगा प्यार से, पुचकार से आप उसको सिखा सकते हैं। ये हमारा एनसीएफ में भी कहा गया है कि नो मैन हैंडलिंग, बच्चों को मारना नहीं है, प्यार से समझाना है, ठीक है, उपहार देना है, आप, आप प्रशंसा कर सकते हैं, जिस तरह से आप पुनर्बलन दे सकते हैं उस तरह से बच्चों को सिखाना है। यही हमका स्किनर जी का सिद्धांत है, ओके। तो ये सिद्धांत आपका यहाँ पर हो गया। इसके बाद देखिए तो इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है इवान आपका ईपी, आपका ईपी पावलोव का सिद्धांत, ठीक है, इवान पी पावलोव का सिद्धांत। ये जो सिद्धांत है इन दोनों से थोड़ा सा अलग है। देखिए सबसे पहले हमने देखा थॉर्नडाइक का एस आर थ्योरी, फिर हम देख रहे हैं आर थ्योरी, अब हम देखेंगे एस थ्योरी, ठीक। तो इवान पी पावलोव ने इनका जो सिद्धांत, इनका क्या नाम है, अनुक्रिया उद्दीपन अनुबंधन का सिद्धांत, ठीक है, अनुबंधन का सिद्धांत। अनुबंधन मतलब जुड़ाव का सिद्धांत है, जुड़ाव का सिद्धांत, ठीक। उसका देखिए इन्होंने किस पे प्रयोग किया है, तो इन्होंने कुत्ते पर के ऊपर प्रयोग किया है। कुत्ते के, कुत्ते को खाना देकर लार के माध्यम से, मशीन के माध्यम से उन्होंने प्रयोग किया। तो कुत्ते के, इनका जो प्रयोग है वो किस पे है, कुत्ते पे है। क्रिया करके प्राणी किसी लक्ष्य उद्दीपन को प्राप्त करता है, उसे ही अनुबंधन कहा जाता है। तो पहले हम लोग अनुबंधन समझ लेते हैं, ठीक है। अनुबंधन देखिए यहीं पर देख लेते हैं, अनुबंधन क्या है। तो देखिए अनुबंधन क्या होता है, अनुबंधन का मतलब होता है जुड़ाव, ठीक। अगर किसी से जुड़ाव हो, हो जाए तो समझा जाता है कि अधिगम हो गया है, और जुड़ाव ना हो तो समझा जाता है कि अधिगम नहीं हुआ है। इसलिए कहते हैं कि शब्दों को, चीज़ों को को रिलेट करके याद करना चाहिए, यानी जुड़ कर। आप किसी भी, मान लीजिए कोई भी पढ़ रहे हैं, जैसे आपने पढ़ा आम अच्छा होता, आम पीला होता, तो आपने बस पढ़ लिया और आगे बढ़ गए। बट आम को अगर आप देख लें या फिर चित्र देख लें तो आपसे उसका जुड़ाव हो जाएगा कि हाँ ये इस तरह से दिखता है। तो जुड़ाव हुआ तो वो याद करने में सहज हो जाता है। यही है अनुबंधन, ठीक है। अनुबंधन कहने का मतलब है, जैसे आप देखिए, मान लीजिए आप अभी अभी आप तैयारी कर रहे हैं, साथ साथ आप मान लीजिए टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं, ध्यान से समझिएगा, टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं और टेस्ट सीरीज में आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं, तो आपका क्या हुआ, उस teacher bharti से या फिर जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उससे जुड़ाव हो जाएगा कि हाँ मेरे नंबर अच्छे आ रहे हैं, तो जुड़ाव होगा, इमोशनली आप कनेक्ट हो जाएंगे। और इमोशनली अगर कनेक्ट हुए तो वही हो गया, क्या होगा, अनुबंधन हो गया ना, जुड़ाव हो गया। और जब किसी चीज़ से अनुबंधन होता है तो बच्चे बहुत आसानी से सीख जाते हैं, ठीक है। तो हमेशा बच्चों से बच्चों से प्रयास करना चाहिए कि हम अनुबंधन करा के सिखाएं। जैसे मान लीजिए कोई बातें बतानी है आपको, कोई थॉट्स बताने हैं, कोई बड़ी बड़ी बातें बतानी है, तो हम इसका क्या, ए पी जे अब्दुल कलाम हो गए, विवेकानंद जी, उसके एग्जाम्पल दे सकते हैं, उनसे उनको कनेक्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, उनकी कहानियां रच सकते हैं और कहानियों के माध्यम से बता सकते हैं ताकि बच्चा कनेक्ट कर ले, ठीक है। ये नहीं कि सीधे सीधे आए फ्लो में बोले और चले गए। तो याद रखिएगा अनुबंधन का सिद्धांत दिया, तो जब आप देखेंगे शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, मैंने क्लासिकल थ्योरी इंग्लिश में याद रखिएगा क्लासिकल थ्योरी बोलते हैं, एक बन जाएगा, इसका अन्य नाम भी बहुत सारे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कौन सा, ई पी पावलोव का सिद्धांत, जिन्होंने कुत्ते पर के ऊपर दिया है, और किसका किस किसका है, अनुबंधन के जनक कहलाते हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, अनुबंधन के जनक लिखा होगा मैंने कहीं। ये रूस के वैज्ञानिक थे, याद रखिएगा। दोनों इससे पहले जो बताया थार्नडाइक और आपका बी एफ स्किनर, ये दोनों अमेरिका के थे, और ये कहाँ के थे, रसिया के, जान ही रहे हो रसिया वाले। <laughs> तो देखो, तो ये आपका रूस का वैज्ञानिक थे, ठीक है, अभी लड़ाई चल रहा है ना, फ्रेंडशिप भी है, तो ऐसे याद रखिएगा रूस के वैज्ञानिक है, रशिया के वैज्ञानिक है, तो थोड़ा ज़्यादा रहेंगे, और बाकी जो अमेरिका वाले हैं वो थोड़ा सा कम रहेंगे, ऐसे करके याद रखिएगा। एकमात्र ऐसे वैज्ञानिक है जिनको नोबेल प्राइज मिला है, 1904 में इनको नोबेल मिला है इनके प्रयोग के कारण, ठीक है। तो याद रखना है कि हमें जो यूएस आपका जो रूस वाले होते हैं थोड़ा टैलेंटेड होता है, और जो फ्रेंडशिप हमारी जिसके साथ है वो क्या है, ज़्यादा अच्छे, ऐसे करके याद रखेंगे। तो याद रखिएगा ये आपका नोबेल मिला कब, इस पर कुत्ते के पाचन क्रिया पर उन्होंने प्रयोग किया कि कुत्ते का पाचन कैसे होता है, उसको कैसे रिएक्ट करता है, इसको थोड़ा सा देखना है। इसके बाद देखिए उन्होंने किस पे बल दिया है, तो याद रखिए उद्दीपन यानी स्टिमुलेट पर बल दिया है। एस थ्योरी मैंने पहले ही बताई, पहला एस आर थ्योरी है, यानी एस और आर दोनों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बी एफ स्किनर ने बताया कि आर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रिस्पॉन्स इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद लास्ट में ई पी पावलोव बताते हैं कि एस यानी स्टिमुलेट इंपॉर्टेंट है, यानी उद्दीपन यानी लक्ष्य जो है आपका इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब देखिए तो आगे बढ़ते हैं, इसके इनके और सिद्धांत क्या था, इनके सिद्धांत के देखिए इतने सारे नाम, ठीक। सबसे पहला मैंने बताया आपका शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, जहां पी अनुबंधन दिखेगा आप समझ लीजिएगा अनुबंधन मतलब क्या आ गया, ई पी पावलोव। वो जोड़कर किसी बच्चों को किसी चीज़ से जोड़कर कनेक्ट करके आपका सिखाने की कोशिश करते हैं, ये अनुबंधन हो गया, ओके। उसके बाद देखिए परंपरागत अनुबंधन का सिद्धांत, ऐसे परंपरागत अनुबंधन, अनुबंधन आया मतलब ई पी पावलोव। उसके बाद देखिए प्रतिवादी अनुबंधन का सिद्धांत, ठीक है, संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, संबंध प्रत्यावर्तन अभी समझेंगे कैसे आपका आता है, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत और आपका अनुबंधी अनुबंधी अनुक्रिया का सिद्धांत। तो ये जो सिद्धांत है किसके हैं आपका ई पी पावलोव के, इंग्लिश में बोलेंगे क्लासिकल थ्योरी, एक लाइन में बन जाएगा बस, ठीक है। सबका एक कंक्लूजन है क्लासिकल थ्योरी, किसका है, ई पी पावलोव का। अब इन्होंने प्रयोग कैसे किया उसको थोड़ा सा समझते हैं।
देखिए सबसे पहले उन्होंने क्या लिया, एक कुत्ते को लिया, ठीक है, उसके सामने भोजन रखा, ठीक, और भोजन रखा और भोजन को दिया सामने कुत्ते को, कुत्ते के मुंह में लार आ गई। वो देखिए यहाँ पर एक पाइप लगा, उस पाइप से वो क्या कर रहे हैं, वो लार को कलेक्ट कर रहे हैं, पता चल रहा है कि कितनी लार आई, तो लार को काउंट कर ले रहे हैं। तो याद रखिएगा सबसे पहले वो क्या करेंगे, कुत्ते को भोजन देंगे, ठीक है। उन्होंने एक्चुअली में तीन स्टेप किए, ठीक, तो उसको समझ लेते हैं। देखिए कुत्ते के सामने भोजन रखने पर लार में वृद्धि होती है, ठीक। भोजन को क्या बोलेंगे, स्वाभाविक उद्दीपन बोलेंगे। अभी सब चीज को ना थोड़ा सा समझ लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। देखिए सबसे पहले देखिए क्या हुआ, उन्होंने क्या दिया है, भोजन दिया है, भोजन पहला स्टेप उन्होंने भोजन दिया, भोजन दिया तो क्या आ गई, मुंह में लार आ गई, ठीक है, लार आ गई। क्योंकि भोजन जो है स्वाभाविक उद्दीपन है, ठीक है, सामान्य रूप से आपका अनकंडीशनल स्टिमुलेशन है, ठीक है, स्टिमुलेट है, यानी क्या हो जाएगा ये स्वाभाविक उद्दीपन, स्वाभाविक उद्दीपन। याद रखिएगा इन्होंने एस को ही इंपॉर्टेंट माना है, ठीक है ना, एस मतलब स्टिमुलेट को ही इंपॉर्टेंट माना था, अनकंडीशनल स्टिमुलेशन यानी भोजन जो है आपका स्वाभाविक उद्दीपन हो गया। और लार क्या है आपका स्वाभाविक प्रतिक्रिया। अगर आप कुत्ते को भोजन दिखाइएगा, अनकंडीशनल रिस्पॉन्स यूसीआर, अगर आप कुत्ते को भोजन दिखाइएगा तो, तो लार निकालेगा ही ना, यानी भोजन जो है ये स्वाभाविक यह उद्दीपन है, स्वाभाविक मतलब सामान्य रूप से उद्दीपन है ना, लक्ष्य है। जब भोजन देखेगा तो उसके मुंह में तो लार स्वाभाविक रूप से आएगी। ये पहला कंडीशन उनका, ओके, बहुत सिंपल है। सामान्य रूप से भोजन दिखाएंगे तो लार आएगी। कभी कभी आप लोगों के मन में भी आ जाता होगा, ठीक है, जैसे बोल दे लड्डू, या फिर लड्डू तो बोलेंगे तो नहीं आएगा आपका, जैसे बोल दे रसगुल्ला, ठीक है, जलेबी, तो जैसे ही आप बोले तो वो लार आना, तो स्वाभाविक, जब स्वाभाविक आपका क्या करेंगे उद्दीपन को दिखाएंगे तो स्वाभाविक प्रतिक्रिया होना लाजमी है, ठीक है, ओके। जैसे डांटेंगे तो डरोगे, ठीक, डांटेंगे तो डरेगे, तो स्वाभाविक अगर उद्दीपन कर रहे हैं तो क्या होगा, स्वाभाविक क्या होगी, प्रतिक्रिया होगी, ओके। मारेंगे तो चोट लगेगा, वैसे ही होगी। तो ये आपके इस तरह से पहला कंडीशन उनका। दूसरे बात उन्होंने क्या किया, इसी में ना ऐड कर दिया, ये प्रक्रिया उन्होंने बार बार दोहराई। पहला क्या किया, उसके बाद भोजन के साथ साथ उन्होंने घंटी भी लगा दी। अब वो क्या करते थे, घंटी बजाते थे, ठीक, और उसके साथ साथ क्या करते थे, भोजन देते थे। तो घंटी बजा के ये एक दो बार दोहराया, घंटी बजाई और फिर भोजन दिया, और तो जब भोजन देंगे तो फिर निकलेगा ही लार, तो याद रखिएगा फिर लार निकली, ठीक, क्योंकि क्या मिल गया है, भोजन मिल गया, ओके। तो उन्होंने क्या किया, भोजन के साथ साथ घंटी भी बजा दी। तो घंटी क्या है, कंडीशनल स्टिमुलेशन, यानी स्वाभाविक नहीं है, अनुबंधी उद्दीपन, अनुबंधी उद्दीपन, अनुबंधी मतलब बंधा हुआ, यानी घंटी क्या हो गई, भोजन के साथ बनी, ये तो कृत्रिम नहीं हुआ ना, ये तो आपका क्या हो गया, प्राकृतिक नहीं हुआ, क्या हो गया, कृत्रिम हो गया, कृत्रिम, कृत्रिम, कृत्रिम उद्दीपन, ठीक है। जैसे ये देखिए स्वाभाविक उद्दीपन है तो ये क्या हो, ये प्राकृतिक भी तो है, तो प्राकृतिक उद्दीपन, प्राकृतिक उद्दीपन भी तो बोल सकते हैं इसको, क्योंकि नेचुरल है। इसको क्या है, कृत्रिम बोलेंगे, घंटी क्या है, कृत्रिम, तो कृत्रिम उद्दीपन। और या फिर आपको क्या बोलते हैं, आपका अनुबंधी, अनु, ये देखो ये स्वाभाविक है, ये अनुबंधी, ठीक है, क्या हो जाएगा, ये अनुबंधी होगा। इसलिए इसे अनुबंधी अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं। इसीलिए कहते हैं कि क्योंकि अनुबंधन किससे हो रहा है, घंटी से, देखिए धीरे धीरे इसका जुड़ाव हो जाएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, अनुबंधन से जुड़ाव होगा, लगा होगा, आप घंटी देख के फिर वो आएगा। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, भोजन दिए यानी स्वाभाविक उद्दीपन दिए तो स्वाभाविक प्रक्रिया हो गई। उसके बाद देखिए स्वाभाविक उद्दीपन के साथ साथ हमने क्या लग लगा दिया, कृत्रिम उद्दीपन भी लगा दिया, यानी अनुबंधी अनुक्रिया भी लगा दिया, सर अनुबंधी का उद्दीपन भी लगा दिया। तो क्या हुआ, यहां भी लार आ गई, यानी अभी, अभी भी क्या हो रहा, स्वाभाविक, स्वाभाविक क्या हो रही है, प्रतिक्रिया हो रही है, ठीक है, रिस्पॉन्स जो है अभी भी वही है, ठीक। तो दो कंडीशन हमने देख ली, ठीक। एक बार और देखिए तो सबसे पहले हमने क्या दिया है, भोजन दिया है, तो भोजन दिया है तो क्या निकला है, लार निकला है। उसके साथ फिर हमने क्या किया है, घंटी लगा दी। अब देखिए जुड़ाव, हम लोग जुड़ाव कर रहे हैं, ठीक है, जोड़ रहे हैं। उसके बाद क्या दिया हमने, भोजन दिया है, तो फिर क्या निकला, लार निकला। यानी अब ये धीरे धीरे किससे जुड़ जाएगा, घंटी से जुड़ जाएगा, यानी इसका अनुबंधन बनने लगा। यही तो अनुबंधन का सिद्धांत है, इसलिए तो अनुबंधी अनुक्रिया का सिद्धांत कहते हैं। अब धीरे धीरे क्या होगा, घंटी से जुड़ जाएगा। अब आगे चल के फिर तीसरे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, भोजन नहीं देंगे, सिर्फ घंटी बजाएंगे, ओके। तो क्या होगा, घंटी बजाएंगे, और घंटी बजाएंगे तो क्या निकलेगा, फिर भी लार निकलेगा, क्योंकि उसका क्या हो गया, उससे जुड़ाव हो गया। तो याद रखिएगा, देखिए सबसे पहला अगर प्राकृतिक उद्दीपन करते हैं तो प्राकृतिक यानी स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। इसके साथ साथ प्राकृतिक उद्दीपन और फिर कृत्रिम उद्दीपन करते हैं तो भी स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है, ठीक। मगर अगर आप यहां पर क्या करेंगे, कृत्रिम उद्दीपन, कृत्रिम मतलब यानी आपने क्या दिया है, भोजन नहीं दिया है, सिर्फ क्या कर रहे हैं, घंटी बजा रहे हैं। तो ये जो लार निकली है किसकी वजह से निकली है, घंटी की वजह से निकली है, इसलिए ये भी कैसा हो जाएगा, कृत्रिम आपका अनुक्रिया हो जाएगी। यही बस आपको जानना है, ठीक, क्योंकि इसके साथ क्या हो गया, घंटी के साथ इसका अनुबंध बन गया है, जुड़ाव हो गया है, लगाव हो गया है। तो अब जब आप घंटी बजाएंगे तो लार निकलेगा। तो कृत्रिम उद्दीपन देने पर कृत्रिम क्या होता है, अनुक्रिया या कृत्रिम प्रतिक्रिया होती है, ओके। तो ये तीन इन्होंने सिद्धांत में मोरन बताया। पहला बताया कि अगर भोजन देंगे तो लार निकलेगी, स्वाभाविक उद्दीपन स्वाभाविक प्रतिक्रिया या अनुक्रिया। उसके बाद स्वाभाविक उद्दीपन के साथ साथ हमने क्या किया, कृत्रिम उद्दीपन दिया, यानी घंटी भी बजाई, तो उन्होंने क्या क्या निकला है, तो लार निकला है। ये भी स्वाभाविक है क्योंकि ये भोजन से आ रहा है। फिर धीरे धीरे जब जुड़ाव हो गया घंटी से तो क्या हो गया, कृत्रिम उद्दीपन दिए, भोजन को हटा दिए, तो जो लार निकलेगा ये कृत्रिम आपका अनुक्रिया या फिर आपका अनुक्रिया या फिर प्रतिक्रिया होगी, ठीक है। यही इनका तीन सिद्धांत है, याद रखिएगा। ये तीसरे वाला को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, घंटी में क्या हुआ है, कृत्रिम अनुक्रिया या कृत्रिम प्रतिक्रिया होगी, ठीक। अब देखिए इसको थोड़ा सा आप समझिए कि हो कैसे रहा, जुड़ाव कैसे हो रहा है। देखिए धीरे धीरे क्या होता है, जैसे बच्चों को अगर मान लीजिए सिखाना है तो आप क्या करें, पहले दिन आप उन्हों जब बच्चा अगर पढ़ा तो उसको मोटिवेट करने के लिए आपने क्या दिया, थोड़ा सा उपहार दे दिया, प्रशंसा कर दी, एक बार दो बार, अगर बार बार अगर आप ऐसे करें, ठीक, तो बच्चा धीरे धीरे क्या हो जाएगा, उससे जुड़ जाएगा और वो और मेहनत करने लगेगा। यही आपका क्या है, अनुबंधन का सिद्धांत, ठीक है। और आगे चल के अगर मान लीजिए उपहार ना दें तो भी काम बन जाएगा, ठीक। तो उपहार ना दे तो वो भी आप उसके बाद वो जुड़ाव उससे हो जाएगा। तो यही कहते हैं, क्या कहते हैं आपका ईपी पावलोव जी कि अनुबंधन जो है, अनुबंधन किसी से होगा तो बच्चा सीख जाएगा, यानी आपका अधिगम हो जाएगा, ठीक। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं, ये तो मैंने बता दिया। इस सिद्धांत के शैक्षिक उपयोगिता क्या है, आखिर शिक्षा में इसको कैसे उपयोग कर सकते हैं हम लोग। तो अगर बच्चों को अच्छी आदतें सिखानी है, अच्छी आदतें सिखानी है तो आप क्या कर सकते हैं, इस सिद्धांत का उपयोग कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपको बच्चों को अच्छी अच्छी बातें बतानी है तो बड़े बड़े लोगों जो हैं, जो हमारे समाज में उपलब्धियों को पा चुके हैं, उनके बारे में आप बताइए, उनसे उसका जुड़ाव कीजिए, अनुबंध कीजिए, उनके चित्र दिखाइए, उनकी प्रदर्शनी लगाइए, उनकी कहानियां सुनाइए। तो क्या होगा, बच्चा क्या होगा, अच्छी आदतें सीख जाएगा, क्योंकि उससे जुड़ेगा, वो इमोशनली कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए, शिक्षक को विषय वस्तु के प्रति अनुबंधन कराना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी भी जो शिक्षक होता है सब्जेक्ट को एकदम को रिलेट करके जोड़कर बताना चाहिए, सीधा सीधा फ्लो में जो मैटर लिखा है वो उसको नहीं पढ़ देना चाहिए। क्या होता है, क्या करना चाहिए, उसको जोड़ देना चाहिए, सामाजिक जीवन से, वास्तविक जीवन से, व्यवहारिक जीवन से उसको कनेक्ट करके जब वो शिक्षक पढ़ाता है तो बच्चा ज़्यादा जुड़ा हुआ महसूस करता है और जल्दी सीखता है। यही मोटा मोटी सिद्धांत है ईपी पावलोव का, ओके। उसके बाद देखिए, अनुशासन बच्चों में लाया जा सकता है, इसमें इससे क्या किया जा सकता है, अनुशासन ला सकते हैं, जो बच्चा है उसको अनुशासित किया जा सकता है जोड़ जोड़ के। जैसे देखो अनुशासन कैसे लाया जा सकता है, मान लीजिए जैसे गुरुजी हैं, तो गुरुजी अगर मान लीजिए डांट रहे हैं या फिर मार रहे हैं, एक दिन उन्होंने मारा, दो दिन मारा, अगले दिन जब आए बच्चे हल्ला कर रहे हैं, तो जब ऐसे मान लीजिए आदत बन गई है तो गुरुजी जब वो निकलेंगे, ठीक, जब निकलेंगे तो बच्चे अपने आप शांत हो जाएंगे। तो वो देखिए अनुशासन भी आ सकता है, ठीक। तो ये इस तरह से किया जा सकता है। बुरी आदत का या भय को भी छुटकारा किससे मिल सकता है, तो किससे मिल सकता है, इस सिद्धांत के शिक्षित उपयोगिता से मिल जाएगा आपका। इस सिद्धांत का प्रयोग करके बुरी आदतें हो गया, भय हो गया, इससे छुटकारा दे सकते हैं, प्राप्त किया जा सकता है। इसके बाद आगे देखते हैं, देखिए अनुबंधन के ये नियम मैंने पहले ही बता दिए हैं।
देखिए इसके बाद हम लोगों ने व्यवहारवादियों के सिद्धांत में तीन देखे, तीन, और तीन बहुत इंपॉर्टेंट थे, इसको आप पढ़ लीजिएगा। पहला आपका थॉर्नडाइक का सिद्धांत था, दूसरा आपका आ, आ, स्किनर का सिद्धांत था और तीसरा आपका ईपी पावलोव का सिद्धांत था। ठीक, इसके बाद आता है गेस्टालवादी, गेस्टालवादियों का सिद्धांत या संज्ञानवादियों का सिद्धांत। ये लोग का सिद्धांत थोड़ा अलग है। ये कहते हैं कि व्यवहार से या धीरे धीरे ये अधिगम नहीं होता है, अधिगम जो होता है ये अचानक है, सूझ से है, संज्ञान यानी दिमाग से होता है। तो ये अधिगम का इनकी थ्योरी ही अलग है। तो संज्ञानवादी सिद्धांत को पहले आप देख लीजिए। संज्ञानवादी जो सिद्धांत है या गेस्टालवादी सिद्धांत है, ये याद रखिएगा। संज्ञानवादी मतलब ज्ञान से होता है और इसका अन्य नाम जो है गेस्टालवादी भी है। जर्मनी से में इसका उदय होता है, जर्मनी से। अब तीनों को एक बार हम लोग वो कर लेते हैं क्लब। व्यवहारवादियों में कौन आ जाएगा? थॉर्नडाइक। उसके बाद क्या आ जाएगा? बी एफ स्किनर, और तीसरा आ जाएंगे पावलोव। ये आपके यूएसए, ये आपके यूएसए और ये आपके कहाँ से आ जाएंगे? रूस से। ठीक है, ये तीन आपका याद रखिएगा, तीन हो गया। उसके बाद देखिए ये जो संज्ञानवादी है ये कहाँ से थे? तो ये जर्मनी से, जर्मनी से। ठीक है, ये कहते हैं कि जब तक समस्या दिखाई नहीं देती तब तक उसका समाधान हो ही नहीं सकता। तो पहले आपको समस्या देखनी पड़ेगी, सामने प्रत्यक्ष हो, देखी दिखेगी, तब आपका क्या करेंगे, उस समस्या से समाधान आप खोज पाएंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा जब तक समस्या दिखाई नहीं देती तब तक उसका समाधान नहीं हो सकता। ठीक है, इस इस जो सिद्धांत है, ये जो आपका सिद्धांत है, जो गेस्टलवादी सिद्धांत है, इसके जो आपका प्रतिपादक है वो कौन है? मैक्स वर्दिमीर। याद रखिएगा ये मैक्स वर्दिमीर जो है इसके प्रतिपादक माने जाते हैं। इनका सहयोग भी किया बारह लोगों ने किया, बारह लोग मिलकर इन्होंने बनाया, मगर प्रतिपादक आपसे पूछे तो याद रखिएगा कौन है? मैक्स वर्दिमीर। ठीक है, इस संप्रदाय का प्रयोगकर्ता कौन है? कोल्हर है, कोल्हर। ठीक है, कोल्हर, कोल्हर। ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद अन्य सहयोगी कौन है? कुर्ट लेविन या कर्ट लेविन भी बोलते हैं, कुर्ट लेविन, कुर्ट, कुर्ट कोफा, कोफा, कुर्ट लेविन या कुर्ट कोफा जो सहयोग है, टोटल बारह लोग थे। ठीक है, उन्होंने मिलकर क्या किया, इस सम, इस जो संप्रदाय है, ये जो गेस्टालवादी है, ये जो जर्मन शब्द है, इसका मतलब समग्र, समग्रता या संपूर्ण, इसीलिए इसको समग्रवाद का सिद्धांत भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? समग्रवाद का सिद्धांत। ठीक, समग्रवाद, समग्रवाद का सिद्धांत भी कहते हैं। तो याद रखिएगा समग्रवाद का सिद्धांत किसे कहते हैं, संपूर्णता का सिद्धांत किसे कहते हैं, संज्ञानवादी सिद्धांत कहते हैं और गेस्टलवादी सिद्धांत भी कहते हैं। उसके बाद देखिए रिक्त पूर्णता का सिद्धांत है, सूझ का सिद्धांत है, सूझ अंतर्दृष्टि, यानी सूझ यानी सूझ मतलब दिमागी हो गया, संज्ञान मतलब भी बुद्धि हो गया, तो आपका यह सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत करते हैं। कोल्हर ने आपका क्या क्या प्रयोग किया, सहयोग कौन किसने किया, कोफ्फा ने किया, और प्रतिपादक किसके कहते हैं, मैक्स वर्दिमीर। ठीक, ये याद रखना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए सूझ अंतर्दृष्टि सिद्धांत में देखिए प्रतिपादक बता दिया, इन्होंने किस पे प्रयोग किया था, इन्होंने प्रयोग किया चिंपांजी पर। चिंपांजी हमारा जो डीएनए है, ह्यूमन डीएनए बहुत मैच करता है, तो उन्होंने लगभग लगभग ह्यूमन पे तो कर नहीं सकते, तो उन्होंने चिंपांजी पे किया, छह ठो लिया, छह ठो, ठीक है, और उसका नाम था सुल्तान, ठीक है, क्या नाम था, छह पूरा लेकर कितना हो गया, छह चिंपांजी प्रयोग किया, और पहले जो प्रयोग किया ना उसका नाम था सुल्तान, सुल्तान। अब देखो उन्होंने क्या किया, देखो पहले ना ये चिंपांजी को ना इस बॉक्स में बैठा दिया, ठीक, अब उसके बाद देखिए केला रख दिया, एक बॉक्स रख दिया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक बॉक्स रख दिया और यहाँ पर केला लटका दिया, और ऐसा लटकाया कि ये हाथ से पानी पाए। अब क्या हुआ, ये बैठा था बेचारा, भूख में मर रहा था। अब भूख में मरते मरते एक दोस्त को अचानक से, अचानक से उसको सूझ आई कि इस बॉक्स को क्या किया जाए, एक के ऊपर एक अरेंज कर दिया जाए, और उसके बाद चढ़कर वो क्या क्या केला को खा लिया। तो ये पहला हो गया। तो देखिए कैसे उसको दिमाग आया, कैसे उसका संज्ञान आया, कैसे उसने सीखा, लर्निंग कैसे हुई। पहले वो चुपचाप बैठा था, बैठा था, समस्या सामने थी, ठीक, समस्या के बाद उसने क्या किया, अचानक से उसके दिमाग में क्या आया, सूझ आई, और सूझ आने पर उसने बॉक्स को अरेंज किया और क्या किया, खा लिया। बोले चलो ऐसे नहीं, ये गलत हो सकता है, एक और प्रयोग कर लेते हैं। तो फिर से उसको क्या किया, बेचारे को दो तीन दिन तक भूखा रखे, ठीक है, और ये आपका बैठा दिए बॉक्स में, और उसके बाद देखो केला को बाहर रख दिए, बाहर केला बाहर रख दिए, और इधर रख दिए लकड़ी, आपका डंडा, और डंडा ऐसा था कि इसको जोड़ा जा सकता था, अरेंज किया जा सकता था, और वहां से पाएंगे नहीं उसको, वो फिर से वैसे ही बैठा था। फिर उसके अचानक से दिमाग और डंडे को क्या किया, उसने जोड़ दिया, और जोड़कर आपका केला को उसने क्या किया, खींच के खा लिया। तो अचानक से होता है, यही कहते हैं कि ये जो संज्ञान है कैसा होता है, अचानक से होता है। याद रखिएगा, गेस्टाल्टवादी, समग्रवादी, अवयवीवादी और संपूर्णतावादी जो सिद्धांत है ये किस पे हुआ है, तो सुल्तान पे हुआ है। चिंपांजी, सुल्तान मतलब चिंपांजी पे हुआ, उसका नाम था सुल्तान। प्रतिपादक कितने लोग हैं, बारह लोग हैं, कोहलर ने प्रयोग किया। उसके बाद देखो तो ठीक, देख बता दिए, भूखा चिंपांजी था, बॉक्स पर चढ़कर क्या किया, केले को प्राप्त किया, और उसके बाद ये अचानक ही हुआ, और डंडे से भी उसने क्या किया है, डंडे से भी केले को प्राप्त किया है। तो ये आपका सिद्धांत था मोटा मोटी, आप वो सिद्धांत के जो नाम है उसको थोड़ा सा ध्यान में पढ़िएगा, ठीक। उसके बाद देखते हैं, देखिए इसके बाद देखिए दूसरा प्रयोग भी बता दिया, छड़ी पर हुआ। अब देखो होता क्या है इस सिद्धांत में, जब ये सिद्धांत दे रहे थे तो क्या क्या हुआ उस चिंपांजी के साथ, तो उसके उन्होंने चरण लिखे। सबसे पहले उसको पाना क्या था, तो उसको पाना था क्या, केला, केला पाना था। तो केला पाना था तो उसका गोल था, फिक्स था। और उस केले के लिए बाधा क्या थी, तो बॉक्स, जिस बॉक्स में पिंजरे में जिसमें बंद था, वो जिस पिंजरे में बंद था वो उसकी बाधा थी। और यहाँ पर केला है मान लीजिए, तो केला पहले उसको दिख रहा था गोल, उसके बाद उसके बाद बाधा, फिर अब उसके पास कुछ दिमाग नहीं आ रहा तो कैसे पाऊं, भूख मर रहा था, तो तनाव आएगा, तनाव, ठीक है। तीसरा स्टेप क्या आएगा, तनाव। फिर क्या करेगा, संगठित करेगा, अपनी ऊर्जा को संगठित करेगा, जो उसके पास संसाधन है उसको संगठित करेगा, बॉक्स अरेंज करेगा या फिर लकड़ी जोड़ेगा, और लास्ट में क्या करेगा, पुनर्स्थापना, और पुनर्स्थापना करके फिर वो लक्ष्य को प्राप्त करेगा। तो ये चरण है, अगर याद रह जाए तो बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले क्या है आपका लक्ष्य, बाधा, तनाव, संगठन और पुनर्स्थापना, ठीक। उसके बाद देखते हैं, इसका सूझ के सिद्धांत जो है, सूझ के सिद्धांत की विशेषता क्या है, आखिर ये सूझ का जो सिद्धांत है ये ये कहना क्या चाहता है, इसकी विशेषता क्या है, तो याद रखिएगा सीखने की प्रक्रिया जो है अचानक होती है, पहला कहता है। मैंने पहले ही बताया ये जो संज्ञानवादी सिद्धांत है ये अचानक बात करते हैं और व्यवहारवादी सिद्धांत अचानक नहीं करते, संयोग की बात करते हैं और धीरे धीरे बात करते हैं। जो आपका अधिगम होता है वो धीरे धीरे होता है, आपका सीखना जो होता है बहुत स्लो स्लो प्रोसेस, ठीक, त्रुटि होती है, अभ्यास होता है, प्रशिक्षण होता है, और ये बोलते हैं अचानक हो जाता है। ओके, उसके बाद देखिए अधिगम जो है ये सीखना अचानक होता है, उसका सीखने की प्रक्रिया यह यंत्रवत नहीं होती। यंत्रवत कहने मतलब मशीन से कोई नहीं होता है। आप देखें यहाँ पर कोई मशीन नहीं लगी है, डंडा है आपका, नेचुरल बॉक्स है। मगर आप इससे पहले वाला सिद्धांत देखिए तो क्या था, मशीन लगा था, मशीन लगा था लार कलेक्ट करने के लिए लगा था, है ना, लीवर लगा था, उसके अंदर मशीन था, एक में मारता था, एक में क्या आपको भोजन देता था। तो ये सब प्रक्रियाएं थी। ये बोल रहे हैं कि ये यंत्रवत नहीं होती, यानी मशीनीकृत नहीं होती, समान रूप से ये हो जाती है। उसके साथ ये क्या हुआ, सीखने की प्रक्रिया स्थायी होती है, स्थायी होती है, स्थायी होती है कहने का मतलब है परमानेंट हो जाएगा। अब उसको ना ऐसे अब डंडा दे दो वो दे दो, एकदम परमानेंट वो सीख गया है, ठीक है, तो परमानेंट हो जाएगी। और उसमें आपका त्रुटि होता था, अभ्यास करने पड़ता था बार बार। ये देखिए अधिगम जो होता है स्थायी होता है, अधिगम सूझ पर आधारित होता है, सूझ यानी बुद्धि पर यानी संज्ञान पर आधारित होता है। ओके, शिक्षा साथ में संज्ञान यानी बुद्धि ही होता है, दिमाग होता है, ठीक है, तो याद रखिएगा सूझ पर आधारित होता है। साथ साथ इसका जो शिक्षा में क्या महत्व है इसको थोड़ा सा ध्यान में देना है कि शिक्षा में आखिर क्या इसका इंपॉर्टेंस होता है। तो देखो सबसे पहले आप देखिए पाठ्यक्रम में सहायक, ठीक है, अगर आपको पाठ्यक्रम बनाना, बनाना है तो पाठ्यक्रम में गेस्टाल्टवादियों का सूझ का जो सिद्धांत है समग्रता, क्योंकि समग्र चीजें आ जाती है, समग्रता का सिद्धांत आता है। अब आप बोलेंगे सर ये पाठ्यक्रम में कैसे इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले जो पाठ्यक्रम बनाते हैं तो ये देखते हैं कि बच्चे किस तरह से सीख सकते हैं, तो समस्या है, फिर बाधा है, फिर उसके बाद उसको ठीक करने के उपाय खोजने हैं। तो ये सब चीजें सामने देखी जाती है कि बच्चा कैसे सीख सकता है। क्या वहां पर मैप लगा दिया जाए कि कन्वर्सेशन वाला कहानी वगैरह करके बता दी जाए, या फिर किस चीज़ का फोटो लगा दिया जाए, या किस तरह से उसको समझाया जाए। तो समस्या को समाधान करके समाधान कैसे हो सकता है वो देखा जाता है किसमें, आपका संज्ञानवादी में। तो पूरी चीजें समग्रता शुरू से लेकर अंत तक होता है, इसीलिए पाठ्यक्रम निर्माण में बहुत हेल्प करता है, ठीक है। आप लोगों ने एनसीईआरटी की बुक अगर देखी हो तो उसमें जो छोटे बच्चे हैं उसको एकदम मनोवैज्ञानिक तरीके से कैसे सिखाया जाता है वो पूरी चीजें लिखी हुई है, मतलब पूरी चीजें बनाई गई हैं। हर जगह पे जहाँ पर जरूरी है वहाँ पर चित्र है, जहाँ पर कलरफुल कर सकते थे वहाँ पर कलरफुल करके आपका वर्ड्स को लिखा गया है, चित्र बहुत अच्छे से इमेजेस बनाई गई हैं। तो ये याद रखिएगा पाठ्यक्रम, क्योंकि समस्या जब सामने आपको दिखेगी तो आप उसका समाधान खोजोगे, ठीक है, और समाधान खोजोगे तो क्या हो जाएगा, वो संज्ञानवादी यानी सूझ का सिद्धांत है, दिमाग लगाओगे। ओके, तो ये आपके पाठ्यक्रम निर्माण में सहायक है। पूर्ण से अंश अंश की ओर चलती है, ठीक है, याद रखिएगा पूर्ण से अंश की ओर चलती है, यानी कंप्लीट से आपका कहाँ तक चलेगी, एकदम माइनर तक चलेगी। ओके, तो याद रखिएगा पूर्ण से अंश की ओर चलेगी। बालक को रटने की प्रवृत्ति का विरोध करती है, रटना नहीं है, समझना है, सीखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे वहां पर क्या अभ्यास का सिद्धांत बार बार उसी चीज को दोहराता था, एक तरह से रटता ही था, तो वो रटने का विरोध करती है, वो समझने पर बल देती है। तो ये याद रखिएगा ये जो सिद्धांत है गेस्टाल्टवादियों का, ये क्या है आपका, रटने को क्या करती है, महत्व नहीं देती है, रटने का विरोध करती है।
ओके, उसके बाद देखिए समस्या को पूर्ण रूप से प्रस्तुतिकरण करती है। आपके पास समस्या है, जैसे चिंपांजी के पास समस्या थी, केला नहीं मिल रहा था उसको, ठीक, तो समस्या है, सामने स्पष्ट रूप से दिख रहा है, आपको भी दिख जाएगा इसका क्या क्या समस्या है, तो उसको केला नहीं मिल रहा है, तो पहली समस्या तो वही होगी, ठीक है। तो समस्या स्पष्ट रूप से है, उसके बाद उसके बाद उसको क्या करना है, उसको कैसे प्राप्त करना है, उसके लिए समाधान खोजना है, ठीक है। तो समस्या का प्रस्तुतिकरण स्पष्ट रूप से है, तो याद रखिएगा समस्या का पूर्ण रूप से प्रस्तुतिकरण होता है, इस पर स्पष्ट पता चलता है कि आपके पास प्रॉब्लम क्या है। कई लोगों को पता ही नहीं होता है कि हमारी प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। कई बार बहुत आगे बढ़ जाते हैं, लड़ाई हो जाता है और पता ही नहीं होता कि गलती हमारी ही है, ओके। तो याद रखिएगा समस्या का प्रस्तुतिकरण होना चाहिए, उसका प्रकट होना चाहिए, पता होना चाहिए कि समस्या है क्या एक्चुअली में, ठीक है, प्रॉब्लम कहाँ जा रही है, ठीक। उसके बाद देखिए विषय वस्तु का उचित संगठन व क्षमता के अनुसार किया जाता है, ठीक है। जैसा जैसे डंडा था उसके पास, उसके पास बॉक्स था, तो उसने क्या किया, उस सब का सदुपयोग किया और अब केले को प्राप्त कर लिया। तो विषय वस्तु जो है, जो उपलब्ध साधन है, उसका अच्छे से उपयोग हो सकता है। जैसे जब स्कूलों में जाते हैं तो स्कूलों में बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती है, श्यामपट्ट होता है, उसके अलावा आपका प्रकार वकार होता है, ग्लोब होता है, तो उसका अच्छे से उपयोग करके आप बच्चों को समझा सकते हैं। ये नहीं कि साइड कर दिए और ऐसे ही बता दिए हवे हवे में। तो जो संसाधन उपलब्ध है उससे आप क्या कर सकते हैं, समस्या का समाधान कर सकते हैं। जैसे चिंपांजी ने किया, बॉक्स पर चढ़ के केले को प्राप्त किया, लकड़ी को जोड़कर केले को प्राप्त किया। उसी तरह से याद रखिए विषय वस्तु का उचित संगठन या क्षमता के अनुसार प्रयोग करके हम लोग समस्या का समाधान कर सकते हैं, ठीक है। ये ये सिद्धांत ये कहता है। साथ साथ कठिन विषय के लिए उपयोगी होता है, जो भी कठिन विषय है उसको क्या करता है, उपयोगी होता है, उसके साथ साथ वो क्या करता है, उससे जुड़ाव होता है, ठीक है। तो याद रखिए ये जो है शिक्षा में इसका महत्व है, इसको थोड़ा सा याद रखेंगे। थोड़े बहुत और सिद्धांत है उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। देखिए इसके साथ साथ क्षेत्र क्षेत्र अधिगम का सिद्धांत होता है, फील्ड थ्योरी बोलते हैं इसका, क्षेत्र अधिगम। प्रतिपादक कौन है, कर्ट लेविन है या कुर्ट लेविन है, जर्मनी के ही थे, ठीक है। देखिए ये क्या ये क्या कहते हैं, कर्ट लेविन क्या कहते हैं, इनके अधिगम जो आपका अधिगम सिद्धांत है, फील्ड थ्योरी है, क्षेत्र अधिगम सिद्धांत, उन्होंने कहा मानव बिहेवियर जो है, मानव व्यवहार जो है व्यक्ति और वातावरण का प्रतिफल है। यानी जो ह्यूमन बिहेवियर है ये आपका प्रोपोर्शनल है किसके, एफ ये फैक्टर है, पीपल एंड इन्वायरमेंट के, ठीक है। तो याद रखिएगा human behaviour proportional to people and environment. देखो ये फैक्टर मतलब कारक हो गया, ये कारक को छोड़ ही दीजिए। ये बोल रहे हैं कि जो मानव का व्यवहार है वो किसके किसके समानुपाती है, व्यक्ति और वातावरण। अगर जैसा उसका वातावरण होगा उसका व्यवहार भी वैसा बदलेगा, ठीक है। जैसे आपके घर में अच्छा माहौल है, पढ़ने का माहौल है, तो आप अच्छा पढ़ोगे, ठीक है। अगर घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, पढ़ाई का माहौल नहीं है, तो आप उस तरह से माहौल रहेगा। गाली गलौज का माहौल है तो कैसा हो जाएगा, आपका भी नेचर कैसा होगा, वैसे ही हो जाएगा। तो बता रहे हैं मानव का व्यवहार कैसा होता है, व्यक्ति और वातावरण के जो है प्रतिफल होता है, यानी वातावरण जैसा होगा उसी का प्रतिफल है, उसका मल्टीप्लाई होते रहता है, ठीक है। फैक्टर कॉस्ट जो है, फैक्टर मतलब समझ लीजिए कोई दोस्त लोग हैं, कोई अच्छे लोग हैं, वो समझा रहे नहीं ऐसा नहीं करना है, तो इसका भी इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। कई लोग उसमें आग लगा रहे हैं पड़ोसी लोग कि नहीं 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 लड़ो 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 ऐसे करके, तो ये फैक्टर का भी प्रभाव पड़ता है। ये क्या करता है फैक्टर, तो या तो इसको कम कर सकता है या तो इसको ज्यादा कर सकता है, है ना। या तो भड़काने वाला दोस्त मिल जाए या तो क्या हो जाए आपका, आपका अच्छा दोस्त मिल जाए। तो ये, ये, ये दोनों चीजें फैक्टर पे डिपेंड करती है, कम डिपेंड करती है। मेन तो आपका ये है वातावरण और व्यक्ति का क्या है, सीधा संबंध है। जैसा वातावरण रहेगा व्यक्ति का क्या हो जाएगा आपका नेचर भी वैसे हो जाएगा। पढ़े लिखे माहौल में पढ़ा लिखा व्यक्ति और नहीं तो फिर वैसा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आपका क्षेत्र अधिगम का सिद्धांत भी आपको याद रखना है। फील्ड थ्योरी किसने दी है, कर्ट लेविन ने दी है, ठीक। यहाँ पर हमारा अधिगम के जो सिद्धांत है इसमें व्यवहारवादी सिद्धांत और संज्ञानवादी सिद्धांत मोटा मोटी खत्म होते हैं। इसके अलावा भी और भी सिद्धांत हैं, जैसे व्यवहारवादियों और संज्ञानवादियों के, चूंकि देखिए आप अगर आप समझ रहे होंगे तो व्यवहारवादी भी पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है और संज्ञानवादी भी पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है, ठीक है। आप ऐसे देखें व्यवहारवादी और संज्ञानवादियों को जोड़ के कुछ लोगों ने दोनों को मिलाकर आपका क्या किया, सिद्धांत दिया है। तो आने वाले अन्य वीडियो में हम लोग ना उस दोनों पे दोनों पे चर्चा करेंगे जिसमें व्यवहारवादी और संज्ञानवादी दोनों को मिलाकर कई सिद्धांत अधिगम के मिले हैं। और उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा बाल विकास, जो कि आपके सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। ध्यान से पढ़ते रहिए और कोई भी कुछ भी चीज़ अगर समझ नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।